नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. What's happening to Iraq's date palms? West Asian country Iraq date palm production के लिए काफ़ी फेमस है, बट रीसेंट कुछ ईयर्स में इनका Date Palm production में काफ़ी डिक्लाइन देखने को मिला है। फॉर एग्जाम्पल 1950s में पूरे दुनिया में जितना Date Palm produce होता था उसका 75% केवल इराक से आता था। पर 2022 का डाटा ये कहता है पूरे दुनिया का Date Palm production में केवल 5% इराक से आता है। तो इतना मेजर डिक्लाइन क्यों हुआ इराक में? आज इस वीडियो में इसके रीजंस क्या है वो हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों। देखिए, Date Palm Iraq का सिंबल एंड प्राइड है। ये जो फ्रूट है इराक का सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट कमोडिटी है ऑयल के बाद। हर साल नेशनल इकोनॉमी में 120 मिलियन डॉलर ऐड करते हैं। हाउएवर प्रोडक्शन ऑफ डेट्स पिछले कुछ साल में सीवियरली अफेक्ट हुआ है दोस्तों। इसका रीजन है environmental challenges, political issues and war. Now Iraq में सबसे ज्यादा Date Palm cultivation होता है बसरा सिटी में। बसरा सिटी को एक टाइम पर ब्लैक लैंड कहते थे due to the density of its date palms, और इस सिटी के रेसिडेंट्स को बसराविस कहते हैं। और ये बसराविस है, ये पूरा Date Palm industry के ऊपर डिपेंडेंट है फॉर their livelihoods. Basra वैसे इराक का सेकंड लार्जेस्ट सिटी है दोस्तों, आफ्टर इराक का कैपिटल बागदाद। ठीक है। Now it is widely known for the quality of its dates, which include Hilawi, Khadrawi, Sayer, Maktoum, Deri, Ashrasi and Barhi varieties. Now this is very important दोस्तों, यूपीएससी प्रीलिम्स के लिए मैं बोलूंगा this is very important. आपसे पूछ सकता है ये सारे वेराइटीज किस फ्रूट का है। ठीक है, तो एक टाइम पर बसरा सिटी Date Palms के लिए बहुत फेमस थे और उनके डेट्स की क्वालिटी के लिए ये फेमस थे। और मेजर वेराइटीज कौन कौन सा है और एक बार बता देता हूं, Hilawi, Khadrawi, Sayer, Maktoum, Deri, Ashrasi and Barhi. Iraq use to produce three quarters of the dates in the world. ये मैंने आपको पहले बताया, 1950s में अगर आप देखोगे दुनिया भर में जितना Date Palm का प्रोडक्शन होता था उसका 75% इराक से आता था, पर अभी केवल 5% है। From a high of 33 million date palms in 1950s, just 9 million remain. देखिए 33 मिलियन से सीधा 9 मिलियन पर पहुंच गया है। Now what are the reasons behind it? सबसे पहला रीजन है ईरान इराक वार। आप सबको पता होगा 1980 और 1988 के बीच में ईरान इराक वार हुआ था। ईरान इराक वार की वजह से शट अल अरब एरिया में जितने पाम ट्रीज थे उसमें से आधा डिस्ट्रॉय हो गया। बेसिकली केवल बसरा सिटी में वार से पहले 6 मिलियन पाम ट्रीज थे, वार के बाद वो हो गया 3 मिलियन। अब ये शट अल अरब एरिया कौन सा है मैं आपको दिखाता हूं। ये मैप देखिए, थोड़ा सा जूम इन करता हूं।
इराक में दो मेजर रिवर्स है, एक Tigris river and Euphrates river. Tigris river and Euphrates river के कॉन्फ्लुएंस से बनता है शट अल अरब रिवर, और शट अल अरब रिवर जाके मिलता है पर्शियन गल्फ में। तो इस रिवर के आसपास में जितने पाम ट्रीज थे उसमें से आधा तो ईरान इराक वार की वजह से डिस्ट्रॉय हुआ। और एक रिवर है इराक में मिर्जाबाद रिवर, जिसे लोकली अल कलाल बोलते हैं। अब ये रिवर ईरान से आती है। अब ईरान ने क्या किया है, इस रिवर में काफी अपस्ट्रीम डाइवर्शंस किया है, जिस वजह से इराक को पानी कम मिलता है। तो ये भी नेगेटिवली इंपैक्ट किया है पाम ट्री कल्टीवेशन को। वैसे 2019 में एक human rights watch report release हुआ था, उन्होंने कई सारे रीजंस कोट किया है पाम डेट कल्टीवेशन के डिक्लाइन के ऊपर। उनके हिसाब से सबसे पहला रीजन तो मिसमैनेजमेंट बाय इराकी अथॉरिटीज है। इराकी अथॉरिटीज ने पाम ट्री कल्टीवेशन को ठीक से मैनेज नहीं किया। दूसरा, damming of upstream rivers by neighbouring countries such as Iran, Syria and Turkey. देखिए इराक में जितने रिवर्स है दोस्तों वो सारे नेबरिंग कंट्री से इराक में एंटर करते हैं, ठीक है। तो कोई भी रिवर का अपस्ट्रीम है, जब कोई दूसरा कंट्री डैम्स कंस्ट्रक्ट करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है रिवर फ्लो में फर्क आएगा, जिस वजह से जो डाउनस्ट्रीम में कंट्रीज होगा उनको पानी कम मिलेगा। तो ये भी एक रीजन है। वैसे इराक का नेबरिंग कंट्रीज कौन कौन सा है? बेसिकली रिवर्स के अपस्ट्रीम में ईरान है, सीरिया है, टर्की है। इसके अलावा इराक में ड्रॉट्स का प्रॉब्लम है, सैंडस्टॉर्म्स का प्रॉब्लम है, डेसर्टिफिकेशन का प्रॉब्लम है। देखिए वैसे वेस्ट एशियन कंट्रीज में धूप बहुत होता है और बारिश भी कम होता है, तो ड्रॉट तो नॉर्मल है उधर। सैंडस्टॉर्म्स का भी प्रॉब्लम है दोस्तों। देखिए वेस्ट एशियन कंट्रीज में आपको पता है डेसर्ट्स बहुत ज्यादा है, तो डेसर्ट से सैंडस्टॉर्म्स आते हैं। वैसे इसी साल एक रिपोर्ट आया था, अप्रैल से लेके अब तक 10 सैंडस्टॉर्म्स हो चुका है इराक में, एंड डेसर्टिफिकेशन की वजह से 39% ऑफ इराक डेसर्ट बन चुका है दोस्तों। डेसर्टिफिकेशन का मतलब क्या होता है? जो लैंड डिग्रेडेशन होता है एरिड सेमी एरिड रीजन्स में। डेसर्टिफिकेशन का मेजर रीजन क्या है? एक तो ह्यूमन एक्टिविटी से दोस्तों, दूसरा क्लाइमेटिक वेरिएशन से। वैसे यूनाइटेड नेशंस के हिसाब से Iraq one of the top 5 countries है most vulnerable to climate change. तो ये सारे रीजंस की वजह से पाम ट्री कल्टीवेशन में फर्क आया है, जिस वजह से पाम डेट प्रोडक्शन में इराक नीचे गया। सो, इराकी गवर्नमेंट अब तक क्या किया है इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए? इराक का एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री का कहना यह है लास्ट 10 इयर्स में काफी इंप्रूवमेंट हुआ है Date Palm production में। जैसे कि लास्ट 10 इयर्स में पाम ट्रीज का नंबर्स 11 मिलियन से 17 मिलियन तक पहुंचा है। गवर्नमेंट एक प्रोग्राम लेके आया था डेट पाम्स को रेस्क्यू करने के लिए, 2010 में वो लॉन्च हुआ था, पर 8 साल के बाद वो प्रोग्राम बंद करना पड़ा due to lack of funds. देखिए इराक का कंडीशन के बारे में आप सबको मालूम होगा, एक तो पॉलिटिकल डेडलॉक है दोस्तों, पिछले कुछ साल से इराक में एक प्रॉपर फंक्शनिंग गवर्नमेंट भी नहीं है, and this has halted economic, environmental and infrastructural projects in the country. तो इराक में जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं दोस्तों, देखिए सारे प्रोजेक्ट्स के लिए सबसे पहले क्या चाहिए? पैसे चाहिए, वो पैसे नहीं है इराक के। तो दोस्तों that's it. Now palm date cultivation के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स।
Date palm one of the most important fruit crops है, cultivated in the arid regions. Mainly आपको देखने को मिलेगा Middle East, North Africa, South Sahel and areas of East and South Africa, Europe, Asia and USA with approximately 150 million trees worldwide. तो total world wide 150 million trees है आज के हिसाब से। Date palm is a very good source of nutrition also. देखिए डेट पाम में 70% कार्बोहाइड्रेट्स है। 1 kilo date palm 3000 kilo calories provide करते हैं। It is also a good source of vitamin, vitamin A, vitamin B two, B seven, potassium, calcium, copper, manganese, chlorine, phosphorus, sulphur, iron, ये सब प्रोवाइड करते हैं दोस्तों डेट पाम जो है। Now dates require low relative humidity and plenty of sunshine for their best growth. तो देखिए एरिड रीजन में ऐसा ही क्लाइमेटिक कंडीशंस रहते हैं, प्लेंटी ऑफ सनशाइन है, लो रिलेटिव ह्यूमिडिटी है। It requires long days with plenty of sunshine, night temperatures and winter days without frost. तो नाइट में फ्रोस्ट भी नहीं होना चाहिए। It does not prefer rain specially at the time of flowering and fruit setting. जब देखिए फ्लावरिंग होता है, फ्रूट सेटिंग होता है, उस टाइम पर रेन नहीं होना चाहिए। वैसे भी देखिए आपको पता है एरिड रीजन्स में रेन कम होता है। And dates require well drained deep sandy loam soils with pH of 8 to 10। pH level मतलब आपको पता हो ना, 0 to 7 acidic, 7 to 14 alkaline और 7 मतलब न्यूट्रल होता है। Now dates को ऐसे सैंडी लोम सोइल चाहिए जिसका पीएच लेवल 8 और 10 के बीच में होना चाहिए। And the soil should have ability to hold the moisture. वो सोइल को मॉइस्चर होल्ड करने का एबिलिटी होना चाहिए। The dates also can be grown in saline and alkaline soils with lower yield. ठीक है, तो सलाइन सॉइल में भी, अल्कलाइन सॉइल में भी डेट्स ग्रो कर सकता है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है पाम डेट के बारे में, ध्यान दीजिएगा। फाइनली आपसे एक सवाल है दोस्तों, consider the following statements with respect to palm dates in India which are correct. वैसे पाम डेट्स इन इंडिया के बारे में हमने डिस्कस नहीं किया, फिर भी आप कोशिश कीजिए, वीडियो पॉज करके सोचिए, फिर हम आंसर डिस्कस करेंगे। I hope आपने आंसर किया होगा। Now statements discuss करते हैं। Statement number 1, India is the largest country in import of date palm. Very correct statement. World market का 38% of date palm India import करते हैं। ठीक है। Statement number 2, traditionally local varieties of date palm were grown from the seeds in Kutch Bhuj area of Gujarat. This is also correct दोस्तों। देखिए गुजरात का कच्छ भुज एरिया में local varieties of date palm हुआ करते थे, पर इन सीड्स को हम मल्टीप्लाई नहीं कर पाए। नॉर्मली क्या होता है, कोई भी कल्टीवेशन में सीड्स को कलेक्ट करके उसे मल्टीप्लाई करने की कोशिश करते हैं और प्लांट्स लगाने की कोशिश करते हैं, पर देखिए ये इसलिए नहीं हो पाया because of the dioecious nature of plants. आपने शायद जूलॉजी सॉरी बॉटनी में पढ़ा होगा डायोशियस नेचर ऑफ प्लांट्स के बारे में। देखिए ये क्या होता है, जब male and female reproductive organs separate individuals में रहते हैं। आपने शायद नोटिस किया होगा कुछ प्लांट्स एंड ट्रीज है जो फ्रूट ट्रीज है उसमें मेल एंड फीमेल ट्रीज रहते हैं। मेल ट्रीज में तो फ्रूट नहीं आएगा, ओनली फीमेल ट्रीज में आएगा। अगर आपको पता नहीं, आप मम्मी पापा से पूछिए, वो आपको बताएगा कि कौन-कौन से ट्रीज में ऐसा होता है। मतलब देखिए आपको पता नहीं चलेगा, सीड देख के आपको पता नहीं चलेगा। आप प्लान करोगे, जब वो बड़ा हो जाएगा पता चला उसमें फ्रूट ही नहीं आया, मतलब वो मेल ट्री है, ओनली फीमेल ट्रीज में आता है। तो ऐसे जिन ट्रीज में रहता है या प्लांट्स में रहता है इसे डायोशियस नेचर बोलते हैं, ठीक है। वैसे पुराने लोगों को तो अच्छी तरह पता है। तीसरा statement, Medjool is an Indian variety of date palm. Very important statement. Western Rajasthan में एक Indian variety of date palm है मदजूल। अब मेरी प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है, sorry for that. And fourth statement, fruits of Indian date palm mature 1 month early in comparison to Gulf countries. ये भी स्टेटमेंट सही है दोस्तों। देखिए इस वजह से इंटरनेशनल मार्केट में इंडियन डेट्स का थोड़ा सा एडवांटेज है, ठीक है, एक महीने पहले मैच्योर हो जाता है। So the answer is option E, 1 2 3 and 4। तो दोस्तों दैट्स इट। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.